Agra Khandauli क्षेत्र के ग्राम पंचायत खेड़िया में श्रीमद् भागवत कथा ज्ञान यज्ञ के चौथे दिन मंगलवार को धूमधाम से श्री कृष्ण जन्मोत्सव मनाया गया। भागवत कथा में भगवान श्री कृष्ण के जन्मोत्सव को लेकर मंच को फूलों की माला और गुब्बारों से विशेष रूप से सजाया गया। इस विशेष दिन को लेकर श्रद्धालुओं की अच्छी भीड़ रही। कथावाचक स्वामी श्रद्धानंद जी महाराज ने भगवान श्री कृष्ण की जन्म कथा सुनाते हुए कहा कि बाल गोपाल का जन्म देवकी और वासुदेव के आठवें संतान के रूप में होता है। देवकी व वासुदेव का अर्थ समझाते हुए कहा कि देवकी यानी जो देवताओं की होकर जीवन जीती है और वासुदेव का अर्थ है जिसमें देव तत्व का वास हो। ऐसे व्यक्ति अगर विपरीत परिस्थितियों की बेड़ियों में भी क्यों ना जकड़े हों, भगवान को खोजने के लिए उन्हें कहीं जाना नहीं पड़ता, बल्कि भगवान स्वयं आकर उनकी सारी बेड़ियां हथकड़ियों को काटकर उन्हें संसार सागर से मुक्त कर दिया करते हैं। कथावाचक स्वामी श्रद्धानंद जी महाराज ने कहा कि हर मनुष्य के जीवन में छह शत्रु हैं, काम, क्रोध, मद, मोह, लोभ व अहंकार। जब हमारे अंदर के ये छह शत्रु समाप्त हो जाते हैं तो सातवें संतान के रूप में शेष जी जो काल के प्रतीक हैं, वो काल फिर मनुष्य के जीवन में आना भी चाहे तो भगवान अपनी योग माया से उस काल का रास्ता बदल देते हैं। तब आठवें संतान के रूप में भगवान श्री कृष्ण का अवतार होता है, जिसके जीवन में भगवान श्री कृष्ण की भक्ति आ गई तो ऐसा समझना चाहिए कि जीवन सफल हो गया। कथा के बीच में भगवान श्री कृष्ण के बाल रूप की आकर्षक झांकी भी निकाली गई। श्री कृष्ण जन्मोत्सव के मौके पर पेश किए गए भजनों पर श्रद्धालु झूमते रहे। श्री रमेश चंद्र ने श्री भागवत भगवान की पूजा व आरती की। कथा सहयोगी गोविंद सिंह ग्राम पंचायत खेड़िया से प्रधान पद के उम्मीदवार पत्रकार राजीव ठेनुआ, वार्ड नंबर छह से जिला पंचायत सदस्य के उम्मीदवार पप्पू कोरिया, मुकेश गुप्ता जी, रिंकू चौधरी, अजब सिंह, सीताराम बाबा, भगवान सिंह दूध वाले, धर्मेंद्र फौजी, कृपाल सिंह, रमेश चंद्र, गोविंद सिंह, नरेश चौधरी, दिगंबर सिंह, राकेश मास्टर, शुभम ठेनुआ, निर्मल ठेनुआ, करण ठेनुआ आदि ग्रामवासी शामिल रहे।
आप देख रहे हैं सक्षम न्यूज़ इंडिया, सबसे पहले सबसे तेज।